हेलो गाइस, आप देख रहे हैं AtoZ Home designing। यहाँ पे मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन house plan की वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। आज मैं एक प्लान लेके आया हूँ जिसका साइज है पच्चीस बाई पचास, जिसमें आपको फ्रंट में वो एक शॉप दिखेगी, दो कार पार्किंग, अंदर आपको तीन कमरे का मकान दिखेगा। देख सकते हैं आप, एलिवेशन कुछ इस तरीके दिया है, सिंगल स्टोरी का आपका प्लान बना हुआ है। अब मैं आपको इसकी 3D में पूरी डिटेल में जानकारी दूंगा, तो बढ़ते अपनी 3D प्लानिंग की ओर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से कंप्लीट प्लान मिलता है 3D में पूरा। वेंटिलेशन यहाँ पे आपको जाल भी दिया गया है, बाकी के यहाँ पे आपको ओपन टेरेस मिल जाती है। कंप्लीट अटिया कुछ इस तरीके दिया है, ऊपर आप पानी टंकी रख सकते हैं। एलिवेशन देख सकते हैं, सिंगल स्टोरी कुछ इस तरीके से दिया गया है। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। यहाँ पे आपको इस तरीके से न्यू न्यू वीडियो मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दुकान के लिए कुछ इस तरीके से सीढ़ियाँ उपलब्ध कराई गई हैं। इस साइड आपको बाइक पार्किंग, कार पार्किंग के लिए रैंप भी दी गई है। उसके बाद यहाँ पे आपको शटर मिलता है, शटर से आप एंट्री लेंगे। एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको फ्रंट में एक शॉप मिल जाती है, देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। इस शॉप का मैंने साइज रखा है दस बाई दस, ये दस बाई दस का साइज रखा है शॉप का, देख सकते हैं कुछ इस तरीके से दस बाई दस का। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है, गेट से आप एंट्री लेंगे। एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको पार्किंग स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे आराम से आप दो गाड़ी पार्क कर सकते हैं। इस पार्किंग का मैंने साइज रखा है चौदह बाई चौदह, ये चौदह बाई चौदह की आपकी पार्किंग दी गई है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जीने के नीचे भी आपको बाइक पार्किंग के लिए स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जीना आपका कुछ इस तरीके दिया है, जीना आपका तीन फीट का बना है, कंप्लीट जीना आपका कुछ इस तरीके से दिया गया है। जीने की सीढ़ियों का साइज मैंने कुछ इस तरीके रखा है। ये आपका पैर रखने वाला दस इंच का दिया है, इसकी हाइट मैंने सात इंच दी है। कुछ इस तरीके सीढ़ियों का साइज दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। अगर पार्किंग साइड से यहाँ पे कुछ इस तरीके से एंट्री गेट से एंट्री लेते हैं तो यहाँ पे आपको सबसे पहले बैठक मिल जाती है, देख सकते हैं आप। बैठक से डायरेक्ट हॉल में आने जाने कुछ इस तरीके से एंट्री गेट दिया, डायरेक्ट आप हॉल में एंट्री ले सकते हैं। इस बैठक का मैंने साइज रखा है दस बाई तेरह, ये दस बाई तेरह की आपकी बैठक दी गई है, देख सकते हैं दस बाई तेरह की। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जीने की साइड से भी आपको एंट्री गेट मिलता है। अगर आप इस गेट से एंट्री लेते हैं तब भी आपकी हॉल में एंट्री हो जाएगी। हॉल में यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको इस साइड आपको ओपन किचन मिल जाती है। अगर आप किचन में गेट लगाना चाहे तो गेट भी लगा सकते हैं। वेंटिलेशन पार्किंग साइड से आपको विंडो दी गई है, देख सकते हैं वेंटिलेशन कोई आपको प्रॉब्लम ना हो। इस किचन का मैंने साइज दिया है आठ बाई नौ, आठ बाई नौ की आपकी किचन दी गई है, देख सकते हैं आठ बाई नौ। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है, गेट से आप एंट्री लेंगे। एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको कॉमन लेट बाथ मिल जाती है। इस लेट बाथ का मैंने साइज रखा है साढ़े पाँच बाई छः, साढ़े पाँच बाई छः की आपकी लेटरिन बाथरूम कंबाइंड बनी हुई है। वेंटिलेशन को जिस तरीके छोटा सा रोशनदान दिया, वेंटिलेशन कोई आपको प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इस साइड भी आपको स्पेस मिल जाता है, यहाँ पे डाइनिंग टेबल भी डाल सकते हैं और इस साइड भी आपको स्पेस मिल जाता है। काफ़ी बड़ा आपका हॉल दिया है, हॉल में अगर बैठक बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। इस पूरे हॉल का मैंने साइज रखा है बारह बाई तेरह, ये बारह बाई तेरह का आपका हॉल दिया गया है, देख सकते हैं बारह बाई तेरह का हॉल में यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। अगर आप इस गेट से एंट्री लेते हैं तो यहाँ पे आपको मास्टर बेडरूम दिख जाता है। इस रूम में देख सकते हैं कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। अगर आप इस गेट से एंट्री लेते हैं तो यहाँ पे आपको लैट्रिन बाथरूम कंबाइंड मिल जाती है कुछ इस तरीके से। इस लेट बाथ का मैंने साइज रखा चार बाई आठ है, चार बाई आठ की आपके लैट्रिन बाथरूम कंबाइंड दी गई है। वेंटिलेशन यहाँ पे आप देख सकते हैं चार बाई चार का स्पेस मिल जाता है। इस साइड से भी आपको चार फीट की विंडो दी गई, इस रूम के लिए भी आपको चार फीट की विंडो दी गई है। इस रूम का मैंने साइज रखा है बारह बाई बारह, ये बारह बाई बारह का आपका रूम बना हुआ है, देख सकते हैं बारह बाई बारह। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से एंट्री गेट मिलता है। गेट से आप एंट्री लेंगे, एंट्री लेने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से रूम मिल जाता है। रूम के वेंटिलेशन इस साइड से आपको विंडो दिया, देख सकते हैं आप। इस रूम का मैंने साइज दिया है बारह बाई बारह, ये भी आपका बारह बाई बारह का रूम दिया गया है, देख सकते हैं बारह बाई बारह का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक दुकान के साथ में दो कार पार्किंग, तीन कमरे का मकान कंप्लीट है, फुल्ली वेंटिलेशन साथ में, देख सकते हैं आप। ओनली पच्चीस बाई पचास के प्लॉट एरिया में। एलिवेशन देख सकते हैं कुछ इस तरीके दिया, सिंगल स्टोरी का कम से कम खर्चे में अपना प्लॉट पूरा तैयार करा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आज का प्लान बहुत ही पसंद आया। पसंद आए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। तो मिलते हैं इस वीडियो के साथ, आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने धन्यवाद।